हम इस्टूडेंट्स को कहना चाहेंगे, आज कल इस्टूडेंट्स को पता नहीं क्या हो गया हैatyँ लड़की के पीछे पगलाया है, कहता है कि लव हो गया Ψहीं होगा42ела दुनिए में लव नहीं होता है किसी से, यह एक अट्रेक्शन है सबको माणनि यह तूसे फीपैल से होगा फीपैल से होगा तो कोई कैसे कहेता है किम्त तुनाहरी ए्ट्रेक्ट हो रहा है तो उसको छुपाने के लिए भून को लोव वह बहुत अग какता है अगर मेल्व नहीं हो गया आप कोई कहता है कि त्यूलॉब करता है उसके लिए पूरी जिंदगी बरबाद कर देते हैं यह सब वह गलत चीज है जो आप अपना देखिए आप अपना करियर छोड़के अगर इस सब चीज में जाईएगा तो पूरी लाइफ बरबाद हो जाईगे आप जो रिस्ता खोचते हैं अपना कॉलेज में, कोचिंग में यह सब पर्मनेट रिस्ते नहीं हो सकते हैं हाँ आप गर आप गल्फ्रेंट से साधी करेंगे तो यह आपके लिए बेस्ट लड़की होगी लेकिन माबाब जो ढून के लाएंगे जो भगवान आपके लिए बनाया है वो लड़की आपके लिए यूनीक होगी इफ यू विल बेस्ट, यू विल नमबर वन और इफ यू विल यूनीक, यू विल ओनली वन तो याद रखिये का जो भगवान आपके बना के जोड़ता है वो रिस्ता सबसे अच्छा होता है अपने माबाप को देखिये न क्या जगड़े नहीं हुए लेकिन आज भी वो लोग एक साथ रहते हैं लेकिन फिर भी आप देखिये आज कल के जो वेस्टरन कल्चर आ गया है क्या वेस्टरन कल्चर हो गया है समझ में नहीं आता है प्यार और छोहाड़ा इसकी जिंदगी नहीं एक साल होती है एक साल में खराब हो जाता है ये वेस्टरन कल्चर है हमारी भारत की संस्कृते नहीं है हम गर्व करते हमें अहंकार है में गुरूर है अपने भारत की संस्कृती पर जहां एक छोटी सी बच्ची भी गुडिया खरीती है न तो उसके लिए डुपटा खरीती है और यार अगर आपको दिल लगाना ही है तो किताबों से लगाऊने यार बेवफा भी निकलेगी तो मुकदर बना के जाएगी दिन नहीं सबके लिए 24 घंटा का होता है ऐसा नहीं है कि आपको अलक से वक्त मिलेगा लेकिन इसी 24 घंटे में किसी को प्यार करके पती बनने का सोख है तो किसी को महनत करके करोड़ पती बनने का सोख है तो आप decide करिये आपको क्या बनना है क्योंकि बरसोबाद जब लोग ये मिलेंगे ना आपसे तो ये नहीं पूछेंगे कि कितनी girlfriend है लोग पूछेंगे कमाता कितना है हैसियत कितनी है तुमारी ये दुनिया का उसूल है कि लोग कभी भी आपसे खरियत नहीं आपकी हैसियत पूछते है लोग एक दूसरे से वादा करते हैं जिला में सबसे उचा सर आपका होगा, लेकिन अगर अब ही आप सोचिएगा आराम करने के लिए पूरी जिन्दगी आपको तक्लीफ उठानी पड़ेगी, अगर आज आप किताबों के दिवाने हो गए ना, तो कल दुनिया आपकी दिवानी हो जाएगी किसी dream girl के लिए ना, अपने माबाप के dream को कभी नहीं छोड़ना चाहिए आप लोग जो सुचते हैं इधर उधर वो खुशी, खुशी तो आप लोगोंने कभी देखा ही नहीं, कोई student अभी तक खुशी नहीं देखा, आपको वेक्तिवेद बताते हैं देखिए, खुशी कब मिलेगी आपको, जिस दिन आपको job मिलेगा ना, और जो पहली salary मिलेगी वो भी नहीं खुशी है जब आप अपनी पहली salary ले जाके अपनी मा के हाथों में देंगे ना, तो आपके आँखों में आसु होगा आप याद करेंगे कि जिस मा की उंगलियों को पकड़ कर हमने चलना सिखा, आज उसको हमने अपनी पहली कमाई दिया है और जब कमाने लगेंगे ना, तव समझ में आएगा कि लाखों रुपए की एहमियत कुछ नहीं है वो एक रुपए के आगे जब मा इस्कूल जाते वक्त दिया करती थी और गौर से देखा कर आपने माबाप के आखों में यह वो आईने होते हैं जिसमें बच्चे कभी बुड़े नहीं होते हैं